नमस्कार मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए बेहद आवश्यक होने वाला है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपको सपने में कुत्ते ने काटा है तो इस सपने का आपके वास्तविक जीवन से क्या संबंध होने वाला है, क्योंकि आपको पता होगा कि हर एक सपने का आपके वास्तविक जीवन से कोई ना कोई संबंध अवश्य होता है। अगर आप नींद में हैं तो सपना देखना ये प्रकृति का एक दिया हुआ काम है, लेकिन नींद में आप जो सपना देखते हैं उसका आपके वास्तविक जीवन से कोई ना कोई संबंध अवश्य होता है। कभी कोई सपना बहुत अच्छा होता है, कभी सपना देखने से लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कभी-कभी स्वप्न बहुत ज़्यादा परेशान कर देता है, विचलित कर देता है, मानसिक शांति को भंग कर देता है। परंतु आपको चिंता नहीं करना है, अगर सपना बुरा है तो उसका उपाय है जो आप कर सकते हैं। परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, अगर आपने सपने में देखा है कि कुत्ते ने आपको काट लिया, तो अगर सपने में कुत्ते ने काटा है तो यह अच्छा सपना बिल्कुल भी नहीं है। इस सपने का मतलब है कि आपको आने वाले दिनों में समस्याओं का सामना, परेशानियों का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आपके जीवन से सुख शांति की कमी बहुत ज़्यादा होने वाली है। करीबियों के द्वारा आपका संबंध टूट जाएगा, आपका संबंध खराब हो जाएगा। जिन लोगों पर आप बहुत भरोसा करते थे उन लोगों के द्वारा आपको बहुत ज़्यादा परेशान किया जाएगा और मानसिक रूप से आप अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करेंगे। मित्रों, आप में से बहुत लोग होंगे जो किसी महत्वपूर्ण काम को करने में लगे होंगे, तो इस स्वप्न के बाद आपका महत्वपूर्ण काम सफल नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपके समय का साथ, भाग्य का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा और आपका सफल काम रास्ते में ही रह जाएगा। हो सकता है तो आपके विरोधियों के द्वारा, दुश्मनों के द्वारा आपको परेशान करने का प्रयास बहुत ज़्यादा किया जाएगा और आपके शत्रु आप पर हावी होने का प्रयास भी बहुत ज़्यादा करने वाले हैं। शत्रुओं के द्वारा आपके मानसिक शांति को भंग करने का प्रयास भी अवश्य किया जाएगा और कहीं ना कहीं उनके द्वारा परेशान करने से आपकी मानसिक शांति भंग हो जाएगी और मानसिक रूप से आप अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करेंगे। मित्रों, अगर आपने ये सपना देखा है तो आप चिंतित हो सकते हैं। आपके मन में डर होगा कि आपके साथ आने वाले दिनों में कुछ बुरा हो सकता है, परंतु आपको चिंता नहीं करना है। अगर आपने बुरा सपना देखा है तो उसका एक उपाय है। अगर आप वो उपाय करते हैं तो समस्या का समाधान आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, करना क्या है कि जब आप सपना देखें तो उसके अगले दिन आपको महादेव की पूजा करनी चाहिए। अगर आप ये उपाय करते हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और जो परेशानी है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगा या समाप्त हो जाएगा।
दर्शकों, अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को आपको हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।